अभी तक जो भी हमने स्टार्टर बनाए थे उस स्टार्टर में हम इस टाइप के contactor का इस्तेमाल करके स्टार्टर बनाते थे, लेकिन आज के इस वीडियो के द्वारा हम मॉड्यूलर contactor का इस्तेमाल करके स्टार्टर बनाना सीखेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोगों ने जो इस टाइप के नॉर्मल contactor देखे होंगे, सेम टू सेम इसी के जैसे हमारा मॉड्यूलर contactor भी होता है। यानी कि आप यहाँ पर कह सकते हो कि जो हमारा नॉर्मल contactor है और जो मॉड्यूलर contactor है, ये दोनों के दोनों सेम टू सेम है, केवल इन दोनों के डिजाइनिंग में ही डिफरेंस है। अब ये जो हमारा नॉर्मल contactor होता है, इसको यदि आप देखोगे तो आपको यहाँ पे दो टर्मिनल मिलता है पावर सप्लाई को कनेक्ट करने के लिए। ए वन टर्मिनल पे हमें फेज सप्लाई देना होता है और ए टू टर्मिनल पे न्यूट्रल पावर सप्लाई देना होता है। यदि हम यहाँ पे पावर सप्लाई दे देंगे तो हमारा contactor ऑपरेट हो जाता है। सेम टू सेम आपका जो मॉड्यूलर contactor होगा, इसमें भी आपको ए वन और ए टू टर्मिनल मिल जाएगा, जिसमें आपको फेज सप्लाई और न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना होगा इस मॉड्यूलर contactor को चालू करने के लिए। इसके बाद आपके contactor में पावर टर्मिनल और कंट्रोल टर्मिनल मिल जाता है। सेम टू सेम आपको इस मॉड्यूलर contactor में भी पावर टर्मिनल और ऑक्सिलरी टर्मिनल भी मिल जाएगा। ऑक्सिलरी टर्मिनल आपका उसी टर्मिनल में दिया गया है जो कि आपका पावर टर्मिनल है। यहाँ पे चार टर्मिनल दे दिया गया है, तो उसमें से आप एक NO कॉन्टैक्ट के जैसे इस्तेमाल कर सकते हो। अब यहाँ पे जो मेरे पास में मॉड्यूलर contactor है, इस मॉड्यूलर contactor को सीएनसी कंपनी के द्वारा बनाया गया है और इसका मॉडल नंबर आप यहाँ पे देख सकते हो। अब ये जो contactor है, इसका wiring करना हम सीख लेते हैं। तो इस contactor को पावर सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए मैं यहाँ पर टू पोल वाली एक एमसीबी का इस्तेमाल करूंगा। अब इस contactor को चालू करने के लिए एक स्टार्ट पुश बटन का इस्तेमाल करूंगा और इसको बंद करने के लिए एक स्टॉप पुश बटन का इस्तेमाल करूंगा। अब यहाँ पे जो मेरा स्टॉप पुश बटन है, इसका जो एक वायर होगा इसको लेके जाऊंगा और जो मेरा एमसीबी है, इस एमसीबी में जहां पे मुझे फेज सप्लाई मिलेगा उसके साथ इस वायर को कनेक्ट कर दूंगा। अब इस स्टॉप पुश बटन से जो पावर सप्लाई जाएगा वो जाएगा हमारे स्टार्ट पुश बटन में। तो मैं क्या करूंगा, इस वायर को ले जाके डायरेक्टली स्टार्ट पुश बटन को इनपुट पावर सप्लाई प्रोवाइड कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे इस वायर को कनेक्ट कर देता हूं स्टार्ट पुश बटन के साथ में। ओके, अब ये जो स्टार्ट पुश बटन है, इसके आउटपुट टर्मिनल पे हम एक वायर को कनेक्ट कर देंगे। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा होगा इसको लेके जाना है और जो हमारा contactor है, इस contactor के ऊपर में आप देखोगे आपको कहीं ना कहीं पे ए वन लिखा हुआ मिल जाएगा। जैसे कि यहाँ पर ए वन लिखा हुआ है, तो इस टर्मिनल के साथ मैं फेज सप्लाई वाले वायर को ले जाके कनेक्ट कर दूंगा।
यानी कि स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करते ही पावर सप्लाई डायरेक्टली contactor के A1 terminal पे चला जाएगा। अब इस contactor को हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई प्रोवाइड करना है, तो इसके लिए हम एक वायर का इस्तेमाल करेंगे। इस वायर के एक सिरे को लेके जाएंगे और जो हमारा एमसीबी है इस एमसीबी के न्यूट्रल वाले टर्मिनल के साथ इस वायर को कनेक्ट कर देंगे इस प्रकार से। इसके बाद इस वायर के दूसरे सिरे को लेके जाएंगे और जो contactor है इस contactor के ऊपर में आप देखोगे एक जगह आपको A2 लिखा हुआ मिल जाएगा। जहां पे A2 लिखा हुआ हो वहां पे आपको इस वायर को कनेक्ट करना होगा। अब यदि मैं पावर सप्लाई को ऑन करके contactor को ऑन करता हूं तो आप देखोगे contactor हमारा ऑन हो गया, यहाँ पे रेड इंडिकेशन आ गया, लेकिन अभी तक मैंने पुश बटन को प्रेस करके रखा हूं। इसको रिलीज करते ही हमारा contactor ऑफ हो जाएगा। आप देख सकते हो इंडिकेशन चला गया। दोबारा से देखिए, स्टार्ट पुश बटन को प्रेस किया, इंडिकेशन आ गया, रिलीज करने के बाद इंडिकेशन चला गया। यानी कि अभी के टाइम पे contactor हमारा होल्ड नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर हमें होल्डिंग सर्किट बनाना होगा। तो होल्डिंग सर्किट बनाने के लिए आपका जो स्टार्ट पुश बटन है इसके इनपुट टर्मिनल पे आपको एक वायर को कनेक्ट करना होगा। तो मैं यहाँ पर इस वायर को स्टार्ट पुश बटन के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। अब इस वायर के दूसरे सिरे को लेके जाना है और इसको ला के आपका जो contactor है इस contactor का जो NO कॉन्टैक्ट होगा, आप इस सर्किट डायग्राम में देख सकते हो चार NO कॉन्टैक्ट दिया गया है। ये सभी के सभी पावर टर्मिनल है, तो इन सभी में से एक NO कॉन्टैक्ट का आप इस्तेमाल कर सकते हो। फिलहाल के टाइम पे मैं लास्ट वाले NO कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करूंगा। तो इस वायर को ले जाके जो मेरा आखिरी वाला NO कॉन्टैक्ट है उसके साथ कनेक्शन कर दूंगा। आप देख सकते हो कनेक्शन हो गया। ओके, अब इस NO कॉन्टैक्ट के आउटपुट टर्मिनल पे हमें एक वायर को कनेक्ट करना होगा। तो फिलहाल के टाइम पे मैं यहाँ पर इस वायर को ले जाके सात नंबर के टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देता हूँ। अब इस वायर के दूसरे सिरे को लेके जाना है और जो contactor का A1 terminal है उस टर्मिनल के साथ हमें इस वायर को कनेक्ट करना होगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे A1 लिखा हुआ है, तो इसी के साथ मैंने इस वायर को कनेक्ट कर दिया। ओके, तो इस मॉड्यूलर contactor के लिए आपको केवल इतना ही wiring करना होता है। अब मैं यहाँ पर एक लैंप को इसी contactor के साथ मैं कनेक्ट कर देता हूं, जिससे कि मैं यहाँ पे आपको एक्सप्लेन कर सकूं कि मेरा contactor ऑन है कि ऑफ है। तो इस contactor का पूरा wiring कंप्लीट हो चुका है। अब मैं यदि यहाँ पर एमसीबी को ऑन कर दूं और एमसीबी को ऑन करने के बाद स्टार्ट पुश बटन को प्रेस कर दूं तो आप देख सकते हो हमारा contactor ऑन हो चुका है। अब यदि मैं स्टॉप पुश बटन को प्रेस करूंगा तो contactor ऑफ हो जाएगा और दोबारा से स्टार्ट पुश बटन को प्रेस करने पे contactor हमारा ऑन हो जाएगा। ओके, तो ये जो मॉड्यूलर contactor है इस contactor का wiring नॉर्मल contactor के जैसे ही होता है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।